जय हिंद, नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग सब? पढ़ाई लिखाई सब ठीक ठाक चल रही है कि नहीं? अपनी बात कमेंट में बताते रहिए। अनुपात समानुपात का लेक्चर नंबर 18 है और इसमें हम लोग जिस तरह के सवाल करने जा रहे हैं वो सुनो। जो मेंस के बड़े बड़े सवाल होते हैं, जिनको देख के अक्सर लोग छोड़ दिया करते हैं, उन सवालों को हम लोग बहुत आसानी से सॉल्व करने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। किस तरह के सवाल लिए गए, पूरे खुशी से उत्साह उमंग के साथ हम लोग पढ़ेंगे। देखो, इसलिए उत्साह उमंग के साथ पढ़ाई करना चाहिए क्योंकि सब्जेक्ट अगर बोरिंग समझ के पढ़ेंगे तो फिर सीखने में समय लगेगा। ठीक है, देखो इसीलिए आप लोग के लिए लिखा है कि जिस कार्य को पूरे उत्साह और खुशी के साथ किया जाता है उसमें सफलता जल्दी प्राप्त होती है। पूरा एकदम पूरे मजा लेके पढ़ना है, उसको अच्छे से सीखना है। ठीक है, मैथ सीखने पर भी यही चीज़ लागू होता है। याद करो जब बचपन में कहानी सुना करते थे तो उस समय कहानी को एक बार सुन लेते थे और काफ़ी दिन तक याद रहता था, क्योंकि उसमें 100% फोकस के साथ बहुत मज़े से उसको सुना, बहुत इंटरेस्ट लेके सुना, बहुत ध्यान से सुना, भूलने की बात ही नहीं है। तो अगर वही चीज़ मैथ के साथ भी करें या कोई भी चीज़ सब्जेक्ट पढ़ते हुए पूरे फोकस के साथ पढ़ें, पूरा इंटरेस्ट लेके पढ़ें, तो कभी नहीं भूलेंगे, बहुत आसानी से याद हो जाएगा। ठीक है, देखो क्या है क्वेश्चन कि ए और बी के आय का अनुपात दो अनुपात एक है, पाँच अनुपात तीन के अनुपात में व्यय करते हैं। ठीक है, व्यय का अनुपात दिया हुआ है, चार अनुपात एक के अनुपात में बचत करते हैं। और क्या दिया है, ए और बी दोनों की कुल मासिक बचत कितनी है भाई, पांच हजार रुपए। तो बी की मासिक आय पूछी जा रही है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर एक चीज आप देख रहे हैं कि मासिक बचत, कुल मासिक बचत पांच हजार दिया है और बचत का अनुपात भी दिया हुआ है, तो यहाँ तो काम हो गया आसान। ठीक है, देखो हम लोग क्या करेंगे इसमें कि ए और बी है आपके पास, दो लोग हैं। ठीक है, इनके बचत का अनुपात दिया हुआ है चार अनुपात एक। ध्यान से समझना, ये क्या है भाई, बचत का अनुपात है। और इनका कुल बचत कितना दिया हुआ है, कुल बचत दिया हुआ है पांच हजार। ठीक है, तो भाई पांच हजार अगर कुल बचत है, टोटल बचत है, तो ए का हिस्सा जरूर चार हजार होना चाहिए, मतलब ए चार हजार बचाता है और बी एक हजार बचाता है। क्या ये करके बताना पड़ेगा? अट्ठारहवां लेक्चर चल रहा है ये अनुपात समानुपात का, और पीछे हम लोग ये चीज़ अनगिनत बार कर चुके हैं। ठीक है, फिर भी अगर आप लोग पिछला वीडियो कोई नहीं देखा हो और डायरेक्ट इस वीडियो पर आ रहे हैं तो उनको हम बता दें कि हिस्सा निकालने के लिए ए का हिस्सा निकालना है अगर, तो ए का अनुपात चार है, मतलब पाँच हज़ार को चार बटा किससे गुना करना होगा, चार जोड़े एक पाँच से, क्या इससे निकल के आएगा चार हज़ार। बी का हिस्सा निकालना है तो सीधे हज़ार इसमें से घटा दो या फिर एक बटा पाँच से गुना करो। ठीक है, तो क्या निकल के आएगा एक हज़ार। ठीक है, एक बटा पाँच से गुना करेंगे तो एक हज़ार आएगा। ये भी कर सकते हैं। दूसरा बात, इनका कुल बचत दिया हुआ है पाँच हज़ार, ऐसे भी आप कर सकते हैं कि भाई चार जोड़ एक पाँच का मान दिया है पाँच हज़ार, तो एक का मान होगा एक हज़ार और चार का मान होगा चार हज़ार।
नहीं, ये काम भी हम लोग कई क्वेश्चंस में कर चुके हैं। तो एक का मान एक हज़ार है तो बी का हिस्सा एक हज़ार, ए का मान चार है तो चार का हिस्सा मतलब ए का हिस्सा चार हज़ार। जैसे भी आप निकालें, बहुत सारा तरीका इसका बताया हुआ आप लोग को पीछे, ठीक है। तो खैर ए और बी का बचत तो बहुत आसानी से चार हज़ार और एक हज़ार मिल चुका है। अब इसमें क्या कहा जा रहा है, ध्यान से समझना कि ए और बी के आय का अनुपात दो अनुपात एक है और पांच अनुपात तीन के अनुपात में व्यय करते हैं। तो देखो बी की मासिक आय पूछी जा रही है, ठीक है। देखो यहां पर हम लोग ये लिख लें कि इनके आय का अनुपात क्या है, ठीक है। देखो आय, आय का अनुपात क्या है भैया, आय का अनुपात है, ठीक है, आय का अनुपात है ए और बी का दो अनुपात एक, ठीक है। अब देखो बी का मासिक आय पूछा जा रहा है, तो अगर बी का मासिक आय ऑप्शन नंबर एक से देखें, अगर सात हजार होता तो बी का मासिक आय अगर सात हजार होता तो ए का आय कितना हो जाता, सात दूना चौदह हजार, ठीक है। और बचत पता है बी का बचत है एक हजार, आय है सात हजार, बचत है एक हजार, तो खर्चा कितना होगा, ठीक है। खर्चा मतलब व्यय, व्यय कैसे निकलता है भाई, तो व्यय मिलता है आय में से बचत घटा के। सात हजार रुपया बी का आय है, उसमें एक हजार रुपया बचा रहा है तो छह हजार जरूर खर्च कर रहा होगा। चौदह हजार रुपया ए का आय है और चार हजार रुपये वो बचा रहा है तो जरूर दस हजार रुपये वो व्यय कर रहा होगा। और इसका अगर अनुपात करने का कोशिश करोगे तो तीन जीरो में से तीन जीरो कट गया, दो पचे दस और दो तिया छः, पाँच और तीन का अनुपात निकल के आ रहा है व्यय का। तो क्या क्वेश्चन में पाँच तीन का अनुपात है, तो आप बोलेंगे हाँ सर बिल्कुल है। तो है तो ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर हो गया। ये तरीका हुआ ऑप्शन चेक करने का, बात समझ में आई। और देखो जब भी आपको क्वेश्चन बनाते समय द्विघात समीकरण नजर आए या दो चर वाले एक रैखिक समीकरण नजर आए, ठीक है, मतलब linear equation in two variables दिखे या क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिखे, तो जब सबसे बेहतर तरीका यह है कि आप ऑप्शन चेक कर दें, ठीक है, बेधड़क, और क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लो नहीं आता है तो फिर क्या करेंगे, देखो बचत तो मिल गया है बहुत आसानी से, ठीक है, मेथड भी बता देते हैं। देखो मेथड सीखने से पीछे नहीं हटना चाहिए। अक्सर हमको फील होता है कि जहाँ पर मेथड वाली बात आती है <coughs> लोग बोर होके उसको आगे बढ़ने लगते हैं, ये सीख के क्या करेंगे भाई, ट्रिक वगैरह एक आध क्वेश्चन में आपका काम कर जाता है, सेम टाइप के क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट सीखेंगे तब ट्रिक ज़्यादा अच्छे से आसानी से लगा पाएंगे, ठीक है। देखो देखो ए और बी का बचत दिया हुआ है, आय का बात करें, ठीक है, आय का बात करो, आय का बात करो, आय कितना है भैया, दो अनुपात एक, दो अनुपात एक। तो अगर आय दो अनुपात एक में होगा तो हम लोग ये कह सकते हैं कि टू एक्स और एक्स आय हो सकता है इसका, ए और बी का, नहीं, टू एक्स और एक्स हो सकता है। और व्यय क्या हुआ हो सकता है भाई, व्यय का अनुपात दिया हुआ है कितना, पाँच अनुपात तीन। तो व्यय किसी अलग नंबर से कटा होगा, है ना, व्यय किसी अलग नंबर से कटा होगा, आय किसी अलग नंबर से काट के निकाला गया होगा दो अनुपात एक, तो व्यय में दूसरा अनुपातिक गुणांक देना पड़ेगा, मतलब वाई वाई। तो व्यय अगर पाँच वाई और तीन वाई हुआ और आय टू एक्स और तीन एक्स हुआ तो बचत कितना होगा, ए के लिए बचत हो जाएगा, आय कितना है टू एक्स घटाओ व्यय पाँच वाई बराबर ए का बचत है चार हजार, ठीक है। आय कितना है बी का एक्स, ए का व्यय कितना है भाई, बी का व्यय कितना है थ्री वाई, और बचत कितना हो गया, आय में से व्यय घट के बचत हो गया एक हजार। अब देखो यहाँ पे करना क्या है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि x या y में से किसी को भी हम लोग बराबर कट के काटेंगे तो आंसर आ जाएगा। लेकिन करना क्या है, देखो यहाँ पर क्या है, b का मासिक आय पूछा जा रहा है ना, तो जब b का मासिक आय पूछा जाए, b वाला हिस्सा पूछा जाए, तो आपको करना यह है कि आप a वाले को काट के खत्म कर देंगे, ठीक है, तब आपको मिलेगा b का हिसाब किताब, ठीक है, b का हिसाब किताब। अब देखो b का आय पूछा जा रहा है तो आय वाले में अनुपातिक गुणांक क्या है, x, आय वाले में अनुपातिक गुणांक है x, तो हम लोग y को काट के अगर खत्म कर दें तो सीधे x का मान निकलेगा। अगर गलती से तुम x काट लोगे तो फिर x का मान रख के y का मान निकालना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करते हैं, y को काटेंगे, ठीक है। Y को काटने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, इस पहले वाले समीकरण में आपको तीन से और इस दूसरे वाले समीकरण में पाँच से गुना करना पड़ेगा। तो क्या बनेगा देखो, तीन से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन गुना छः एक्स माइनस तीन पचे पंद्रह वाई बराबर चार तिया बारह हजार, ठीक है। दूसरे में देखो पाँच से गुना करोगे तो पाँच एक्स माइनस पाँच तिया पंद्रह वाई बराबर पाँच गुना एक हज़ार पाँच हज़ार। अब इसको बहुत आसानी से हम लोग घटा सकते हैं, तो घटा लो भैया, यहाँ माइनस, यहाँ प्लस और यहाँ माइनस। घटा इसलिए रहे हैं क्योंकि दोनों का सेम साइन है, तो घटाने पे कटेगा। अगर पहले से ही अपोजिट साइन होता है किसी समीकरण में तो उसको हम लोग जोड़ देंगे तो ही आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखो ये y वाला कट गया, छः एक्स में से पाँच एक्स घट के क्या आया x, और x का मान कितना आया, बारह में से पाँच घट के आया सात हज़ार, ठीक है। तो ये हुआ मेथड, लेकिन इसको मजबूरी के हालात में लगाने हैं जब आपको पता ना हो कि करना क्या है, ठीक है। तो सीखना सब कुछ है, करना वही है एग्जाम में जिससे कि कम समय में आंसर आ जाए।
अब देखो ये जो क्वेश्चन है, एक क्रिकेट मैच ए बी और सी, क्रिकेट मैच में ए बी और सी प्रकार के टिकटों का कीमत एक हज़ार पाँच सौ और दो, दो सौ है, ठीक है। देखो टिकट के कीमत का क्या हिसाब होता है ना, आप लोग क्रिकेट मैच अगर देखने गए हो कभी स्टेडियम में या फिर सर्कस वगैरह देखने गए हो, ठीक है, जहाँ पे स्टेडियम में हम लोग लाइव चीज़ें देखते हैं, तो वहाँ पे देखो इस तरह का अरेंजमेंट होता है। ध्यान से देखना कि बीच में हो रहा है इवेंट, मैच हो या सर्कस हो, तो जो नज़दीक वाले सीट होते हैं उनका रेट होता है ज़्यादा, क्योंकि आप लाइव चीज़ों को पास से देखना चाहते हैं। उसके बाद फिर रेट थोड़ा कम होगा, और जो ज़्यादा दूर वाला सीट होगा, एकदम पीछे वाला, उसका रेट सबसे कम होगा, ठीक है। लेकिन सिनेमा में अलग होता है, जब आप मूवी देखने जाते हैं थिएटर में या फिर मल्टीप्लेक्स में, तो वहाँ हिसाब अलग होता है। एकदम स्क्रीन से सटा हुआ जो चीज़, जो सीट रहता है उसका रेट कम होता है, और पीछे वाले सीट का रेट ज़्यादा होता है, क्योंकि स्क्रीन पीछे से ज़्यादा अच्छा दिखता है। स्क्रीन तो ऑलरेडी बड़ा है, क्लियर है, तो जो चीज़ ऑलरेडी बड़ा है आपके सामने उसको दूर से देखेंगे तो ज़्यादा साफ दिखेगा। स्क्रीन में मुंह सटा के देखेंगे तो फिर थोड़ा सा ही नज़र आएगा, या फिर गर्दन उठा के देखना पड़ेगा, इसलिए रेट कम होता है। तो ये थोड़ा सा फर्क आप देखेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ए बी और सी के बारे में कहा जा रहा है कि कीमत कितना है भैया, एक हज़ार रुपया कीमत है ए तरह का सीट का, बी तरह के सीट का कीमत है पाँच सौ रुपया और सी तरह के सीट का कीमत है दो सौ रुपया। ध्यान से समझना, ए बी और सी श्रेणी में बिके हुए टिकटों का अनुपात, मतलब ए वाले श्रेणी में अगर तीन हिस्से में टिकट बिक रहा है, तीन टिकट बिक रहा है, तो बी वाले श्रेणी में दो टिकट बिक रहा है और सी वाली श्रेणी में पांच टिकट बिक रहा है। आप फील कर सकते हैं कि जो सस्ता वाला टिकट रहेगा वो ज़्यादा बिकेगा, ठीक है, क्योंकि जनरली लोग मतलब कम टिकट वाला एफर्ट करना चाहते हैं। आए बात समझ में? तो यहाँ पर ये अनुपात दिया हुआ है। अब या तो आप x से गुना करके अनुपातिक गुणांक x मान के थ्री एक्स टू एक्स पाँच एक्स कर ले, कोई फर्क नहीं पड़ता, या फिर डायरेक्ट तीन टिकट, दो टिकट और पांच टिकट मान के सवाल बना दे तो भी बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो देखो अगर मान लो कि ए टाइप वाला तीन टिकट ही हो तो ये तीन टिकट का कॉस्ट आ जाएगा तीन हजार रुपया, बी टाइप वाला जो दो ही टिकट हो तो कॉस्ट आ जाएगा एक हजार रुपया, और सी टाइप वाला अगर पांच टिकट हो तो कॉस्ट आ जाएगा एक हजार रुपया। मतलब कि तीन दो पाँच और पाँच दस, इन दस टिकटों का कॉस्ट हो जाएगा कितना भाई, तो तीन एक चार एक पाँच, पाँच हजार रुपया। इन दस टिकटों का कॉस्ट कितना हो जाएगा, पाँच हजार रुपया, ठीक है। अब इसमें क्या कहा जा रहा है, टिकटों की वसूली से कुल ढाई करोड़ रुपए आए, तो कुल बेचे गए टिकटों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो देखो पाँच हजार रुपए में तो दस टिकट बिक रहे थे, तो ढाई करोड़ रुपए में कितने टिकट बिकेंगे, तो सीधा सीधा हिसाब लगा लो कि भाई पाँच हजार रुपए में दस टिकट बिक रहे थे, तो एक रुपए में कितना हो जाएगा, दस बटा पाँच हजार। और अगर ढाई करोड़ की बात हो, ढाई करोड़ कैसे लिखेंगे, दो करोड़ पचास लाख, और लाख के लिए पीछे पाँच जीरो लगाओ, ठीक है, दो करोड़ पचास लाख के लिए कितना हो जाएगा, इसको दो करोड़ पचास लाख से गुना कर दो, सिंपल यही काम करना है, ठीक है, एक जीरो और। अब देखो तीन जीरो से तीन जीरो कट गया, पाँच से कटेगा पच्चीस कितनी बार में, पाँच बार में, उसके पीछे आएगा तीन जीरो, ठीक है, मतलब कितने टिकट हो गए भाई, पाँच हजार टिकट बिकेंगे। नहीं, एक बार जीरो वगैरह चेक कर लो, क्योंकि पाँच हजार भी है, पचास हजार भी है। देखो पाँच, पाँच हजार रुपए में दस टिकट हो रहे थे, तो देखो दस का एक जीरो यहाँ छूट गया है, तो ढाई करोड़ रुपए, ढाई करोड़ है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, दो करोड़ पचास लाख में कितने हो जाएंगे भाई, छः जीरो पीछे होना चाहिए, तो तीन और तीन छः जीरो दिया है, तीन जीरो से तीन जीरो कट गया, पाँच से पच्चीस हज़ार पाँच हज़ार में कटा, और पाँच हज़ार गुना दस कितने हो जाएंगे, पचास हज़ार, तो पचास हज़ार टिकट बिकेंगे, मतलब सही आंसर ऑप्शन नंबर तीन है। देखो जहाँ ज़्यादा जीरो पे वेरिएशन करके अगर ऑप्शन दिया रहे तो वहाँ चेक जरूर कर लेना, गलत होने का चांस बनता है। यहाँ पे पाँच हज़ार और पचास हज़ार दोनों है, आंसर ऑप्शन नंबर कौन है, तीन, ठीक है, तो यहाँ पे अलर्ट रहना है। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि ए और बी के पास कुल मिलाकर तिरसठ सौ रुपए है, ए की पाँच बटा उन्नीस भाग बी के दो बटा पाँच भाग राशि के बराबर है, तो बी के पास कितनी राशि है, ठीक है, ध्यान से समझो किस तरह का क्वेश्चन है। ए जो है, ए का पाँच बटा उन्नीस भाग, मतलब ए का पाँच बटा उन्नीस बराबर किसके बराबर है भाई, बी का दो बटा पाँच के बराबर है, ठीक है, दो बटा पाँच के बराबर है। अब इसमें बोला क्या जा रहा है कि बी के पास कितनी राशि है। देखो बी वाला राशि पूछा जा रहा है ना, तो हम लोग हमेशा ए का मान निकाल के रख देंगे, बी बचा हुआ दिखना चाहिए ऑप्शन में, इक्वेशन में। देखो यहाँ क्या कहा जा रहा है कि ए और बी के पास कुल मिलाकर कितने हैं, तिरसठ सौ रुपए, ठीक है। तो हम लोग अगर यहाँ ए को बी में बदल दें तो बी का मान निकल आएगा, सीधी सी बात है। तो बी में बदलने के लिए यहाँ ए बराबर क्या लिखना होगा, ये उन्नीस ऊपर जाके गुना होगा, बी गुना क्या नजर आएगा, दो बटा पाँच गुना उन्नीस बटा पाँच, मतलब कितना हो गया भाई, उन्नीस दूना अड़तीस बटा पच्चीस बी, ठीक है। अब ए का मान अगर अड़तीस बटा पच्चीस बी है तो इसमें बी जोड़ेंगे बराबर कितना आना चाहिए, तिरसठ सौ। और इस तरह का जोड़ आसानी से करने के लिए आप लोग को बताया हुआ है मैंने कि 25 गुना बी करो कितना आएगा, 25 बी, और इस 25 बी को इस 38 बी में जोड़ो तो 25 और जोड़ 38 कितना हो जाएगा, तो भाई आठ पाँच तेरह, तीन दो पाँच एक छः, तिरसठ बी बटा पच्चीस का मान है कितना, तिरसठ सौ, तो बी का मान आ जाएगा कितना, पच्चीस सौ रुपये। ठीक है, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, यहाँ किसी को दिक्कत हो तो आप ऐसे कर सकते हैं, तिरसठ से तिरसठ सौ काटो एक सौ बार में और बी का मान पच्चीस गुना सौ पच्चीस सौ आ जाएगा। तो ये बहुत आसान सा क्वेश्चन था। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या है कि वातानुकूलित शयन श्रेणी और साधारण श्रेणी रेलवे का किराया चार अनुपात एक के अनुपात में है। ठीक है, रेलवे में एसी कोच भी होता है और स्लीपर कोच भी होता है, दोनों स्लीपर मतलब नॉन एसी स्लीपर और एक होता है AC sleeper, third AC, second AC, first AC. तो उनके बारे में कहा जा रहा है। ठीक है, चलो एसी को हम लोग ए लिख देते हैं, स्लीपर को एस लिख देते हैं। ठीक है, ध्यान देना, इनमें रेलवे का किराया का अनुपात क्या है, चार अनुपात एक। ठीक है, लगभग चार गुना एसी का किराया। अब इसमें क्या कहा जा रहा है भाई कि वातानुकूलित शयन और साधारण श्रेणी द्वारा यात्रा करने वाले यात्रियों की संख्या तीन अनुपात पच्चीस के अनुपात में थी। मतलब एसी वाले में अगर तीन यात्री जा रहे हैं तो स्लीपर वाले में कितने जा रहे हैं, पच्चीस यात्री जा रहे हैं। ठीक है, और कुल किराया संग्रह सैंतीस हजार था। टोटल किराया कितना आ रहा था, सैंतीस हजार। अब देखो यहाँ भी दो दो अनुपात है जैसा क्वेश्चन नंबर एक में था, लेकिन यहाँ घटाने जोड़ने की बात नहीं है, आपको कुल किराया निकालना है। तो इसमें आपको घटाना या जोड़ना नहीं है, इक्वेशन घट जुड़ के नहीं बनेगा, इक्वेशन गुना करके बनेगा। क्यों? जैसे कि मान लो कि किराया चार रुपया और एक रुपया ही था, अब चार रुपया वाला अगर तीन टिकट बिक रहा है तो बारह रुपये टिकट होगा। ठीक है, यहाँ आय व्यय तो है नहीं कि आय में से व्यय घटाएंगे तो बचत मिलेगा। यहाँ पर क्या है, सीट है और किराया है, नहीं तीन लोग अगर जा रहे हैं, चार रुपया किराया है तो बारह रुपये किराया आएगा। तो एसी से कितना किराया आ रहा भाई, चार तिया बारह हिस्सा आ रहा है, और स्लीपर से कितना आ रहा है, पच्चीस गुना एक, पच्चीस का किराया आ रहा है। सीधी सी बात है। अब इसमें कुल किराया संग्रह सैंतीस हजार बता रहा है, तो बारह जोड़ पच्चीस कितना होता है, सैंतीस। इस सैंतीस का मान आपको दिया हुआ है सैंतीस हजार रुपए। पूछा क्या जा रहा है भाई कि वातानुकूलित शयन श्रेणी मतलब एसी से कितना किराया मिला, तो एसी वाला अनुपात कितना है, बारह, तो सैंतीस का मान सैंतीस हजार है तो बारह का मान बारह हजार होना चाहिए। इसमें क्या ये सब लिखने का भी जरूरत नहीं है, एक बार दिख गया तो सीधे आंसर लड़ेगा क्या, बारह हजार, ऑप्शन नंबर तीन। आया बात समझ में किस तरीके से सॉल्व करना है इसको।
किसी को कोई दिक्कत हो तो ज़रूर से कमेंट में अपना क्वेश्चन पूछा कीजिए। मेरा पूरा प्रयास रहता है कि आप लोग का जो भी कंफ्यूजन हो उसको हम दूर कर सकें। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। ये क्वेश्चन क्या है कि ए की आय बी की तुलना में 140 रुपये अधिक है। ध्यान से समझो, सी की आय डी की तुलना में 80 रुपये अधिक है। बहुत बढ़िया। ए और सी की आय का अनुपात दो अनुपात तीन है, बी और डी की आय का अनुपात एक अनुपात दो है। तो ए बी सी डी की आय क्रमशः क्या होगी? आप इसको बना सकते हैं, तरीका भी है, थोड़ा सा लंबा हो जाता है, लेकिन कितना अच्छा है ये कि ए बी सी डी की आय क्रमशः पूछी जा रही है। देखो, जब एग्जैक्टली डायरेक्ट चीज पूछ दिया जाए तो आपके पास ऑप्शन होता है कि आप चेक कर लें। ठीक है, अगर इसी में बोल देता है ए बी सी डी की आय का योग क्या होगा, तब बनाना हम लोग के लिए मजबूरी हो जाता। लेकिन यहाँ पे ए बी सी डी का आय पूछा जा रहा है, उन्हें डायरेक्ट दिया हुआ है और यहाँ पर रिलेशन भी आपके पास है, तो आप सीधे सीधे चेक कर सकते हैं। देखो, ए की आय बी से 140 रुपये अधिक होना चाहिए। अब ए बी सी डी है भाई मेरे, ए बी सी डी चारों लाइन से हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन में भी चारों लाइन से ही दिया रहेगा। तो ए की आय बी से 140 रुपये अधिक है, देखो यहाँ 260 है या 120 है, एक सौ चालीस रुपये अधिक है। और क्या है, सी की आय डी की तुलना में 80 रुपये अधिक है, तो देखो ये 320 है, ये 240 है, 80 रुपये अधिक है। अब क्या कहा जा रहा है, ए और सी की आय का अनुपात दो अनुपात तीन है, तो ए का आय अगर 260 हुआ और सी का आय कितना है भाई 320, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक से, तो क्या ये दो अनुपात तीन नजर आ रहा है? नहीं नजर आ रहा है, क्यों? क्योंकि यहाँ 13 नजर आ रहा है तो इधर 16 नजर आ रहा है। ऑप्शन नंबर एक हो गया गलत। अब देखो यहां पर भी 140 का अंतर है और यहां भी 80 का अंतर है, तो अंतर वाला तो बराबर दिया हुआ है। ए और बी की आय का अंतर 140 दिया हुआ है, सी का आय डी से 80 रुपया अधिक दिया हुआ है। अनुपात चेक करना है तो भाई ए और सी का अनुपात देख लो क्या है, 300 और 600, ठीक है, कितने का अनुपात आया, एक अनुपात दो का अनुपात आया, गलत हो गया ये, ठीक है। इसके बाद क्यों, क्योंकि यहाँ दो अनुपात तीन आना चाहिए था। यहाँ भी देखो 400 और 260 है तो 140 कम है, है ना। बी जो है ए से, ए की आय जो है बी से 140 रुपये अधिक है, 400 जो है 260 से 140 अधिक है, यहाँ भी 600 है 520 है तो 80 अधिक है। अनुपात देख लेंगे तो 400 ए का आय है और सी का है 600, तो लगा के देखेंगे भैया तो 2 से 4 कटेगा दो बार में और 2 से 6 तीन बार में, मतलब कितने का आ गया, दो अनुपात तीन का अनुपात आ गया, ठीक है। तो एक बार एक तो अनुपात मिल गया। बी और डी भी चेक कर लो तो बी कितना है 260, सी है 520, तो 26 दूना बावन, तो एक अनुपात दो भी आ रहा है, आंसर ऑप्शन नंबर तीन होगा। बहुत आसानी से ऑप्शन चेक हो गया, ठीक है, केवल अनुपात चेक कर देने से काम बन जा रहा है, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसे डाटा होते हैं जिनमें कि आप ऑप्शन चेक नहीं कर सकते हैं। जैसे इसी में अगर जो चारों ऑप्शन है वो थोड़ा बड़ा बड़ा वैल्यू होता तो कैलकुलेशन टफ हो जाता, या फिर पूछ देता सीधे कि ए बी सी डी के आय का योग कितना होगा, तो भाई जब सीधे योग करके आंसर दे देता चारों ऑप्शन, तो आप चेक ही नहीं कर पाते कि किससे कितना ज़्यादा है, ठीक है। तब बनाना आपके लिए मजबूरी था, तो उस स्थिति में आपको मेथड आना चाहिए, ठीक है। देखो हम कभी इस बात का सपोर्ट नहीं करते हैं कि केवल ट्रिक पढ़ो और आपका आंसर हो, सॉल्यूशन हो जाएगा, आपका रिजल्ट हो जाएगा। रिजल्ट उसी का होता है जिसका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, जो पूरे उत्साह उमंग के साथ सीखने की कोशिश करता है, ठीक है। तो हमेशा इंटरेस्ट बनाए रखना चाहिए, सीखने से नहीं वो बनाए, ठीक है। कितना मज़ेदार चीज़ है मैथ। आप जिससे पूछेंगे ना, जो मैथ, मैथ में जो अच्छा होगा उससे पूछिए आप सबसे फेवरेट सब्जेक्ट कौन है, तो बोलेगा मैथ है। जिसको नहीं पसंद होगा उसको पूछिए कि सबसे मुश्किल सब्जेक्ट तुम्हारे लिए कौन है, तो बोलेगा मैथ है। तो मैथ का जो स्वभाव है ना वो एकदम खरा खरा है, या तो वो बहुत पसंद होगा, एकदम आपका सबसे एकदम फास्ट फ्रेंड होगा, बेस्ट फ्रेंड, या फिर आपका सबसे बड़ा शत्रु होगा, ठीक है। तो इसको अपना सबसे बड़ा मित्र बनाइए, एग्जाम में यही आपको रिजल्ट दिलाएगा। देखो कैसे बनाना है, ए की आय बी की तुलना में 140 अधिक है, मतलब कि भाई ये कह रहा है ए जो है बी से कितना ज़्यादा है, 140 ज़्यादा है, बहुत बढ़िया बात। सी डी से 80 ज़्यादा है, सी कितना है, डी से 80 ज़्यादा है, ठीक है। अब क्या कहा जा रहा है कि ए और सी की आय का अनुपात, मतलब ए बटा सी, ए बटा सी दो बटा तीन है, और बी और डी की आय का अनुपात, देखो ध्यान से समझो, हम लोग इसको बहुत आसानी से सॉल्व करेंगे। बनाने के तो कई तरीके आपकी किताब में देखिए बहुत बड़े बड़े तरीके से बनाना रहता है, सब प्रीवियस ईयर पूछे हुए क्वेश्चन है, ठीक है। बी और डी का अनुपात कितना दिया हुआ है, एक अनुपात दो, तो आप इसको ये भी तो कह सकते हैं कि बी अगर एक्स हुआ तो डी टू एक्स होना चाहिए, नहीं, बी अगर एक्स हुआ तो डी टू एक्स होना चाहिए। तो देखो ए और सी का अनुपात आपको दिया हुआ है दो अनुपात तीन, तो ए और सी का अनुपात करना है तो इधर भी तो अनुपात होगा, हम लोग भाग दे लेते हैं। ए और सी का अनुपात कितना है दो बटा तीन, सीधे हम लोग ऐसे ही यूज कर लें। बी कितना है भैया, तो x प्लस एक सौ चालीस, डी कितना है तो टू एक्स प्लस अस्सी। देखो एक लाइन में ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, कोई दो दो बार तीन तीन बार इसको काट कूट के सॉल्व करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। देखो तिरछा गुना करेंगे तो दो दूना चार एक्स प्लस अस्सी दूना एक सौ साठ बराबर थ्री एक्स प्लस चौदह तिया बयालीस चार सौ बीस। ये तीन एक्स इधर आके घटेगा तो एक्स आएगा, एक सौ साठ इधर जाके घटेगा तो कितना आ जाएगा भाई, चार सौ बीस में से एक सौ साठ घटाओ जीरो, बारह में से छः गया छः, तीन में से एक जाएगा तो दो, एक्स का मान आ गया दो सौ साठ।
एक्स क्या था? एक्स क्या था? बी का मान था। बी 260 कहाँ नजर आ रहा है? केवल और केवल ऑप्शन नंबर तीन में। यही इसका आंसर है। बाकी चारों निकालने का जरूरत भी नहीं है आपको कि सब निकाल के देखें। अगर मान लो दो ऑप्शन में रहता तो फिर डी चेक कर लेते कि डी उसका डबल आ रहा है कि नहीं। तो 26 दूना बावन कहाँ दिख रहा है? केवल ऑप्शन नंबर तीन, तीन में। ठीक है, बहुत ऐसा, बहुत रेयर ऐसा होगा कि आपको दो दो तीन तीन मिला के दे दिया जाए। ऑप्शन सेट करने में कभी दिमाग नहीं लगाया जाता है। ये मेरा एक्सपीरियंस है, इतने वर्षों से, पंद्रह साल से पढ़ाने का मेरा एक्सपीरियंस है कि ऑप्शन में कभी दिमाग नहीं लगाया जाता किसी भी एग्जाम में। ठीक है, तो अगर आप सही से ऑप्शन चेक करना सीख जा रहे हैं तो पचास प्रतिशत क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आंसर आपको बिना कलम चलाए ऑप्शन देख के मिल जाएगा, मेरा गारंटी है ये। ठीक है, तो अगर मेथड समझ में आया हो तो कमेंट में बताइए। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, क्योंकि सीखने का अधिकार सभी का है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।